हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। चलिए आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे Quadratic Formula के बारे में, ठीक है। Quadratic Formula यानी इसको <clears throat> Shridharacharya रूल बोलते हैं। श्रीधराचार्य जो एक इंडियन मैथमेटिशियन थे, जिन्होंने एक फार्मूला दिया Quadratic Formula, जिसको यानी जिसका यूज़ करके हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का रूट इजीली फाइंड कर पाते हैं, ठीक है। तो वो फार्मूला आपको ये होता है कि जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशंस है तो उसका दो रूट आएगा, और आपको हम पिछले वीडियो सब में फैक्टराइजेशन मेथड से बताए थे, उसके बाद यही फार्मूला है। तो आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि फार्मूला को कैसे डिराइव करते हैं, ठीक है। Quadratic Formula यानी श्रीधराचार्य रूल कैसे आता है। उसके बाद कुछ आगे वीडियो भी होगा जिसमें क्वेश्चंस फार्मूला का यूज आपको हम बताएंगे, ठीक है। देखिए फार्मूला क्या होता है, श्रीधराचार्य रूल से जो फार्मूला होता है वो होता है x is equal to minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. Two a देखिए प्लस माइनस कहने के लिए मतलब यहाँ पे आपको आ, दो बार दो रूट हो जाएगा। जैसे कि अगर x, यहाँ x का दो वैल्यू है, अगर हम एगो का अल्फा मान लें तो minus b plus root under b square minus four a c by two a, ठीक है। सेकेंड रूट्स की बात करें तो माइनस बी एक बार प्लस लिए एक बार माइनस ले लेंगे, root under b square minus four a c अब बाय टू ए, ठीक है। यहाँ पे <clears throat> अभी आप क्लास टेंथ के लेवल के लिए पढ़ रहे हैं तो यहाँ एक कंडीशन याद रखा जाता है क्या कि where b square minus four a c is greater than और इक्वल टू जीरो। देखिए इसको डी, इसको डी बोलते हैं। डी मतलब होता है डिस्क्रिमिनांट। क्या होता है? डिस्क्रिमी, डिस्क्रिमिनांट, ठीक है। डिस्क्रिमिनांट मतलब आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में डिस्क्रिमिनांट अगर पूछा जाता है तो b square minus four a c, ठीक है। बी स्क्वायर मतलब आपको बी क्या है, फोर, फोर तो आपको नंबर दिख रहा है, एक रियल नंबर है, ए सी क्या है, तो ये सब भी आपको फोर बी ए सी ये सब एक रियल नंबर होता है। ये आता कहाँ से है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस देखिए आपको वही सारा कुछ अभी हम आपको समझाने वाले हैं यहाँ पे, और इसका ये कंडीशन सब है। तो फिलहाल तो आप इसको समझिए कि ये आया कैसे, ये अल्फा और ये बीटा, ठीक है, ये अल्फा बीटा ये जो दो रूट्स है ये कैसे आता है, इसका डेरिवेशन आपको हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ क्या करेंगे हम लोग, मानेंगे एक क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, ठीक है। तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशंस कंसीडर करते हैं, ठीक है। Consider, consider a quadratic equations, quadratic, quadratic equations, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को कंसीडर करने जा रहे हैं, ठीक है। एक कंसीडर करिए क्या, a x square plus b x plus c is equal to zero.
लेकिन आप कभी भी इस फॉर्मूला से जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करिएगा, रूट्स फाइंड करिएगा, तो पहले इक्वेशंस को इसका जो ये जो स्टैंडर्ड फॉर्म है यानी जनरल फॉर्म उसमें कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। तो वो सब आपको अलग अलग तरह के क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाएंगे हम। यहाँ पे क्या होता है कि ए बी और सी, ये ए बी सी क्या होता है, एक बिलोंग्स टू रियल नंबर, ठीक है, ये रियल नंबर, और साथ ही साथ a does not equal to zero, ये आपको हम कंडीशन यहाँ शॉर्टकट में लिख दी है। ए का वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ए जीरो हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर वाले टर्म ही जीरो हो जाएगा, और जब एक्स स्क्वायर वाला टर्म ही जीरो हो गया तो ये तो क्वाड्रेटिक बचा ही नहीं, इसलिए ए का वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होगा, भले बी और सी जीरो हो जाए, ठीक। तो ये a x square plus b x plus c एक क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का जनरल फॉर्म है, और यही ए बी सी जो है ना इस फॉर्मूला में यहाँ पे यूज हुआ है, ठीक है। कभी भी आपको जैसे अगर इक्वेशंस ऐसा हो जाए two x square plus three x plus minus six is equal to zero, तो यहाँ पे ए का वैल्यू टू हो जाएगा, बी का वैल्यू थ्री हो जाएगा और सी का वैल्यू माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है। साइन के साथ लेना है, ठीक है ना, और उस, उस फॉर्मूला में डाल देना है। तो चलिए फिलहाल हम लोग फॉर्मूला को डिराइव करते हैं, कैसे डिराइव होता है। ओके, देखिए यहाँ क्या करते हैं हम लोग, स्टार्ट करते हैं। ये है आपको a x square plus b x plus c is equal to zero, ठीक है। ये जो कांस्टेंट टर्म है उसको आर एच एस में लेके चल जाइए। देखिए कोई भी चीज़ आप फर्स्ट टाइम जब देख रहे हैं तो उसको थोड़ा सा देखिए, आखिर ये आखिर क्यों किया जाता है। तो हम इसको आर एच एस में इसलिए मूव करेंगे कि इसको कंप्लीशन ऑफ स्क्वायर मेथड, जो आपको रूट फाइंड करने का मेथड है, उसका यूज करेंगे यहाँ पे। तो जो कांस्टेंट टर्म है उसको आर एच एस में ले जाएंगे तो a x square plus b x is equal to minus c हो जाएगा। अब ये जो एक्स स्क्वायर वाला एक्स स्क्वायर वाला जो टर्म है, इसका जो कोफिशिएंट ए है ना, इसको रिमूव करना है, ठीक है, इस ए को रिमूव करना है। तो ए को रिमूव करने के लिए हम दोनों तरफ क्या करेंगे, ए से डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ लिखते हैं, यहाँ पे चलिए इससे हम आगे थोड़ा क्वेश्चंस बनाने के लिए जगह रहेगा इसी का, इसलिए यहाँ लिखते हैं डिवाइडिंग, डिवाइडिंग बोथ साइड, ठीक है, बोथ साइड्स बाय ए। दोनों तरफ क्या करते हैं, ए से डिवाइड करते हैं। देखिए a x square by a कर लेते हैं plus b x by a कर लेते हैं is equal to minus c by a. तो यहाँ तो ए से ए कट गया, तो क्या बच गया ये आपको x square plus b by a into x is equal to minus c by a, ये आ गया। अब देखिए अब हमको तो सिर्फ एक्स का वैल्यू चाहिए, तो अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ कुछ एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक्स्ट्रा काम में यहाँ क्या करेंगे, जरा देखिए इसको आपको हम यहाँ पे आ, जो है एक लाइन थोड़ा सा हम छोड़ते हैं, थोड़ा नीचे लिखते हैं थोड़ा समझने के लिए। देखिए यहाँ बीच में बाद में लाइन घुसाएंगे, ठीक है। यहाँ इसको अगर हम x square plus two into ये एक्स के जगह लिख लेते हैं, ओके, टू इंटू ए, ठीक है, प्लस बी। देखिए क्या है ना कि इसको हम a plus b to the whole square के रूप में कन्वर्ट करना चाहते हैं। आपको हम अच्छी तरह से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अब थोड़ा देखिए यहाँ पे, यहाँ क्या है कि टू, ये देखिए ए, ए स्क्वायर जैसे दिख रहा है ना, यहाँ पे ए के जगह एक्स है तो टू ए और बी, देखिए ये इसको, इसको जो है ना, इसको हम टू ए बी वाले टर्म बनाएंगे। तो मान लीजिए यहाँ टू जब एक्स्ट्रा घुसा है यहाँ पे, तो बी बाय ए के जगह हम टू ए कर लेते हैं। क्या होगा ना कि अभी तक हम कुछ नहीं देखिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर ये बी बाय ए है, तो अगर हम यहाँ से टू टू कैंसिल आउट कर देंगे, टू टू क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो b by a into x, b by a into x बच जाएगा ना। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ए स्क्वायर की जगह x, two a b, b हुआ ना, बी के जगह क्या है बी बाई टू ए, तो यहाँ लिखेंगे बी बाई टू ए लिखेंगे, ठीक है, बी बाई टू ए लिखेंगे, ठीक है। तो बी बाई टू ए, तो इसका हम क्या करते हैं स्क्वायर। अब तो ये तो एक्स्ट्रा आ गया, ये क्या आ गया, एक्स्ट्रा आ गया, ठीक है, ये एक्स्ट्रा आ गया। तो एक्स्ट्रा आ गया तो एक्स्ट्रा क्या करेंगे यहाँ पे हम घटा देंगे जितना हम जोड़े हैं यहाँ पे, जितना जोड़े हैं, ठीक है। तो b by two a to the whole square कर लेते हैं, is equal to minus c by a लिख देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे कि एडिंग, ठीक है, एडिंग, देखिए यहाँ एडिंग और सब्ट्रैक्टिंग हम एक ही तरफ किए हैं। आप चाहें तो इसमें इक्वेशंस में क्या होता है कि दोनों तरफ सेम नंबर जोड़ सकते हैं, सेम नंबर घटा सकते हैं। तो यहाँ हम adding both side, adding both sides, adding both sides b by two a to the whole square, दोनों तरफ, इसके दोनों तरफ ये b by two a to the whole square जोड़ देंगे। देखिए जैसे यहाँ जोड़े हैं ना, तो ये हम यहाँ पे घटाए हैं, माइनस किए हैं। अगर हम चाहें ना इसको माइनस को अगर हटाना चाहें, इसको अगर हटाना चाहें तो जब आर एच एस में जाएगा तो ये हो जाएगा इधर plus b by two a to the whole square. तो यही बात देखिए दोनों तरफ जोड़ दिए, ये बीच में क्या इक्वल टू, इस साइड भी b by two a to the whole square जोड़ दिए, इस साइड भी b by two a to the whole square जोड़ दिए। यही चीज़ है, ये चीज़ हम सोच रहे थे यहाँ पे लिख देंगे। आखिर ये क्यों किया, तो ये, ये आपको हम इसलिए पीछे से लिखे हैं क्योंकि आपको हम दिखा दें कि इसका ज़रूरत कहाँ पड़ने वाला है, ठीक है, ज़रूरत पड़ा है इसलिए इसको हम यहाँ पे किए हैं। कभी-कभी क्वेश्चंस में बहुत सारे प्रॉब्लम में आपको ज़रूरत के हिसाब से कोई चीज़ जोड़ना पड़ता है, कोई चीज़ घटाना पड़ता है। तो एल एच एस और आर एच एस दोनों तरफ क्या किया हम b by two a to the whole square जोड़ दिए। अगर आपके बुक में इसके बदले में ऐसे लिखा हो b square by four a square, तो बात बराबर है क्योंकि स्क्वायर है तो बी का स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, टू टू जा फोर ए स्क्वायर हो जाएगा। तो ये भी हम जोड़ घटा कर सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है। तो इसको फिलहाल हटाइए। तो यहाँ पे देखिए इसको x square plus two a b, तो बी के जगह b by two a plus b square हो गया, तो a square plus two b plus b square हो गया ये। तो इसको हम लिख सकते हैं, इसे क्या लिख सकते हैं हम, एक सेकेंड थोड़ा देखिए, इसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं क्या, इसे लिख सकते हैं x plus b by two a to the whole square लिख सकते हैं ना, a plus b to the whole square is equal to, is equal to minus c by a plus minus c by a plus ये लिखेंगे आपको क्या, b square by four a square, ये लिख देंगे, ठीक है, ये लिख दिए। इसको थोड़ा सा गुना करके यहाँ पे थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, इसको एक बार और लिख लेते हैं, X plus b by two a to the whole square is equal to, इधर एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ए को और फोर ए को लेंगे तो क्या हो जाएगा फोर ए स्क्वायर, ए से ए जब कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पे, तो अगर ए से डिवाइड करेंगे इसमें तो क्या बचेगा फोर ए बचेगा। इस फोर ए से माइनस सी को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर ए सी हो जाएगा, प्लस फोर ए ए स्क्वायर से फोर ए को स्क्वायर को डिवाइड करने के बाद वन, तो क्या हो जाएगा इधर बी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको क्या करें, थोड़ा हम आपको इसे आप लिख लीजिएगा, ठीक है, इस साइड यहाँ मिटा रहे हैं इसको हम, ओके। तो यहाँ देखिए <clears throat> इसमें क्या करना होगा कि इसको एक बार और लिखते हैं, x plus b by two a to the whole square is equal to, इसको थोड़ा ऐसे लिख लें, b square minus four a c by four a square. ये देखिए ये जो स्क्वायर है जब आर एच एस में जाएगा तो स्क्वायर रूट हो जाएगा, नहीं तो आप स्क्वायर रूटिंग बोथ साइड कर सकते हैं, स्क्वायर रूटिंग बोथ साइड, यानी तो इस स्क्वायर को आर एच एस में शिफ्ट कर दीजिए तो ये स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो यहाँ x plus b by two a is equal to root under क्या हो जाएगा b square minus four a c by four a square. देखिए और आप क्लास टेंथ पढ़ रहे हैं तो स्क्वायर रूट क्या होता है, जैसे अगर आपको नाइन का स्क्वायर रूट पूछेंगे तो प्लस माइनस रूट थ्री बताना होगा, है ना। तो यहाँ पे इसका क्या होगा प्लस माइनस दोनों हो जाएगा, तो x plus b by two a is equal to, देखिए डिनोमिनेटर जो है डिनोमिनेटर का तो कंप्लीटली निकल जाएगा, फोर का टू लिख देंगे ए स्क्वायर का ए लिखेंगे, ऊपर में ही प्लस माइनस लगा देते हैं, ठीक है, कहीं भी एक जगह लग जाएगा तो हो जाएगा। आप चाहें ना तो इसको यहीं पे लिखिए, यहीं प्लस माइनस लिख देते हैं, हाँ, इसके ऊपर में रूट ही छोड़ देंगे, b square minus four a c हो जाएगा, प्लस माइनस है ना। अब यहाँ पे ये जो है ना इसको आर एच एस में शिफ्ट कर देते हैं, तो x is equal to minus b by two a plus minus root under b square minus four a c by two a, ठीक है। अब थोड़ा सा और समझना है, अभी रुकिए, ठीक है। यहाँ देखिए, देखिए किसी भी चीज़ को अगर आपको समझना है तो थोड़ा सा शुरुआत से अंत तक अच्छी तरह से आपको क्लास को ज्वाइन करना होता है, ठीक है। और ये जो है ना बहुत सारे कुछ है आपको ऑनलाइन क्लासेज में यहाँ वीडियोज़ में बत, बता नहीं पाते रहते, क्योंकि ऐसा लगता है कि वीडियो जब लंबा हो जाए तो स्टूडेंट को लगेगा कि ओह कितना लंबा, वो स्टार्टिंग में देख करके ही डर जाता, लेकिन उसे ये नहीं पता होता क्योंकि जब तक वो वीडियो देखेगा नहीं पता ही नहीं चलेगा कि आखिर एक्सप्लेनेशन किस तरह से किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ लिखते हैं एक्स इज इक्वल टू, देखिए ये दोनों के एलसीएम ले लेंगे, तो एलसीएम लेंगे तो टू ए ही होगा, ठीक है। टू ए से डिवाइड करने के बाद minus b plus minus root under b square minus four a c, ठीक है। और यही फॉर्मूला हम लिखे थे आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में, यही है श्रीधराचार्य फॉर्मूला, ठीक है। देखिए ना वही चीज़ आया है, minus b plus minus root under b square minus four a c by two a. तो यही में से एक बार हम इसको Alpha is equal to minus b plus root under b square minus four a c लिखेंगे और नीचे में टू ए कर लेंगे। एक बार beta is equal to minus b, एक बार माइनस डाल देंगे, minus b square minus four a c by two a लिखेंगे, ठीक है। यही दो रूट्स हैं और ये श्रीधराचार्य है, श्रीधराचार्य फॉर्मूला, ठीक है। इसको Quadratic Formula बोलते हैं। तो आपको फिलहाल हम इसमें हम डेरिवेशन बताएं हैं कैसे फॉर्मूला आता है और इस पे, आ, इस पे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे वही बताएंगे। इसका नेचर होता है आपको कब रूट्स अनइक्वल इक्वल होगा, तो ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल आप इतना याद रखिएगा कि जैसे हम बताएं आपको b square minus four a c जो है ना, b square minus four a c, इसको डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। इसको कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। और क्या है ना कि आपको आ, जो अभी तक आप जो क्लास टेंथ पर हैं तो स्क्वायर रूट माइनस नाइन का आप कभी नहीं निकाले हैं, ठीक है। और माइनस नाइन का स्क्वायर रूट रियल होगा ही नहीं, इमेजिनरी होगा। अगर कोई स्टूडेंट्स गलती से इसका स्क्वायर रूट माइनस थ्री लिख देते हैं तो वह गलत है, ठीक है, क्योंकि माइनस नाइन का स्क्वायर रूट रियल नहीं होगा, क्योंकि आपको आ, रियल नंबर का डेफिनेशन से तो हम बता ही दिए क्योंकि रियल नंबर का स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है यानी तो जीरो होगा। तो माइनस थ्री का स्क्वायर करके देखिए प्लस नाइन होगा, लेकिन यहाँ माइनस नाइन है, इसके लिए माइनस थ्री नहीं होगा इसका स्क्वायर रूट, ठीक है। तो मतलब आपको रूट के अंदर में या तो जीरो हो या नहीं तो जीरो से बड़ा नंबर हो, इसलिए b square minus four a c का वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होगा। क्लास टेंथ के लिए कैपिटल डी यानी डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तब जाकर के रूट्स क्या होगा, रियल होगा, ठीक है, रूट्स रियल होगा। इसके नेचर के बारे में थोड़ा और भी बात करेंगे, ठीक है। फिलहाल और बता दें, जब आपको डी या डी यानी कि b square minus four a c का वैल्यू जीरो हो जाएगा ना, तो जीरो हो जाएगा तो रूट्स इसका इक्वल होगा और रियल होगा, रियल के साथ साथ इक्वल होगा। और जब d b square minus four a c greater than zero होगा तो इसका रूट्स आपको रियल के रियल और अनइक्वल होगा। तो इसका ठीक से एक्सप्लेनेशन, इसको नेचर ऑफ रूट्स बोलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।